जब ये कंफर्म हो गया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शंस जीत लिए हैं और वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अगले प्रेसिडेंट होने वाले हैं, तो उनको कॉन्ग्रेचुलेशन करने में सबसे पहले भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे। और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ट्वीट किया था, पोस्ट किया था कि my dear friend Donald Trump, congratulation on winning the US elections. और ये जो पर्सनल रेपो है between Narendra Modi and Donald Trump and USA के लिए भारत कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हमें दिखने लग गया है अभी, जबकि एडमिनिस्ट्रेशन यूएस डोनाल्ड ट्रंप का स्टार्ट भी नहीं हुआ है उससे पहले ही। और एक्सपेक्टेड ये था कि जो डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बनेंगे तो China के लिए वो कुछ खास पॉलिसीज नहीं रखने वाले, और ये हमें दिख रहा है। इसी वजह से China जो है कि जो लॉस यूएसए उसे दे रहा है उससे थोड़ा सा रिकवर कर सके, इस वजह से China की सोच ये है कि क्यों ना भारत के साथ वापस से ट्रेड रिलेशंस को ना रिस्टोर कर लिया जाता है। इसी वजह से आप देख रहे हैं कि बॉर्डर पर भी जो सिचुएशन है एलएसी पे वो बेटर होती चली जा रही है। तो ये ट्रेड गेम चल क्या रहा है, जहां पर इंडिया भी इन्वॉल्व है, जहां पे यूएसए भी इन्वॉल्व है, जहां पर China भी इन्वॉल्व है, और किस तरीके से ये जो ट्रेड गेम चल रहा है इसका इंपैक्ट इन्वेस्टमेंट, इसका इंपैक्ट मार्केट, इसका इंपैक्ट ओवरऑल जियोपॉलिटिक्स पर पड़ेगा, इसको आज हम बहुत ही आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ऋषभ सिंह है and you are watching current affairs part by adda247। और इसी ट्रेड गेम को आज मैं बहुत ही आपको आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा, जहां पर जो लीड रोल है वो है डोनाल्ड ट्रंप का। डोनाल्ड ट्रंप ने अभी कुछ पोस्ट किया है, अभी ये चीज़ें बताई हैं कि जैसे ही वो अपना एडमिनिस्ट्रेशन स्टार्ट करेंगे, देखिए 20 जनवरी से इनका एडमिनिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, और इन्होंने बोला है कि वो आ, सबसे पहला काम जो करेंगे वो करेंगे कि वो टैरिफ प्लान्स को, ठीक है, जो टैरिफ्स है, जो इंपोर्ट्स आते हैं ना, उस पर भर भर के टैरिफ्स लगाएंगे, लेकिन उस टैरिफ प्लान्स में, उस टैरिफ के इम्पोजिशन में उन्होंने भारत को एक्सक्लूड किया हुआ है, इंक्लूड नहीं किया है। जो टारगेट है वो Mexico है, मोस्टली आपका China, China के बाद Mexico, Mexico के बाद Canada, ठीक है। देखिए जैसे हम देखते हैं, अगर आप देखोगे जो ट्रेड बैलेंस है, जो ट्रेड रिलेशंस है China और भारत के बीच में, वो China को फेवर करता है। इसी तरीके से अगर हम यूएस और China की बात करें तो वहां पर भी जो इंपोर्ट्स हैं, जो जो यूएसए इंपोर्ट्स करता है China से, वो ज़्यादा करता है, एक्सपोर्ट कम करता है। तो इसी इंपोर्ट की डिपेंडेंसी को कम करने के लिए साफ सीधा प्रोविजन है डोनाल्ड ट्रंप का कि वो जो टैरिफ्स हैं वो भर भर के इंपोज करेंगे चाइनीज गुड्स पर। जब चाइनीज गुड्स पर टैरिफ लगेगा तो ऑटोमेटिकली जब वो यूएस के मार्केट में आएंगी तो वो जो प्रोडक्ट्स रहेंगे, वो जो रॉ मटेरियल्स रहेंगे वो महंगे रहेंगे। ऑब्वियसली बात है, जब वो कॉस्टली रहेगा तो लोग उसको कम खरीदेंगे, तो जब कम खरीदेंगे, डिमांड कम होगी, तो ऑब्वियसली बात है अपने आप ही जो इंपोर्ट डिपेंडेंसी है यूएसए की China पर वो खत्म हो जाएगा। तो सिंपल सीधा सा लॉजिक है कि China, Mexico और Canada पर जो डिपेंडेंसी है उसे खत्म करना है, ये सीधा साधा ट्रंप का प्लान है। जो ट्रेड बैलेंस है जो बिगड़ा हुआ है, जो China के फेवर में है, या अगर हम Mexico और Canada की बात करें तो वहां भी बहुत ज़्यादा ट्रेड बैलेंस यूएसए के फेवर में नहीं है। तो इन सारे ट्रेड बैलेंसेस को वापस से उलट किया जा सके, यूएसए को फ़ायदा हो सके, यूएसए की डिपेंडेंसी कम हो सके, इसी वजह से इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने ये तय किया है कि जैसे ही वो अपना एडमिनिस्ट्रेशन स्टार्ट करेंगे, he'll impose tariffs on Chinese goods, he'll import tariffs on uh, Mexican goods and he'll import uh, he'll impose tariffs on the Canadian goods. तो अगर हम China की बात करें तो China पर सिंपल लॉजिक है कि चाइनीज इंपोर्ट्स पर डिपेंडेंसी कम करनी है। जब वो इंपोर्ट्स जब वो टैरिफ लगाएंगे तो बिलियंस ऑफ डॉलर की जो डिपेंडेंसी है China पर यूएसए की, वो खत्म हो जाएगी। Mexico की बात करें तो आप सबको पता है कि Mexico से बहुत बड़े लेवल पर इमिग्रेशन इमिग्रेंट्स आते हैं। इसी वजह से इन्होंने Mexico वॉल बनाने की भी बात करी थी कि वो बॉर्डर पर यूएस यूएस Mexico के बॉर्डर पर एक Mexico वॉल बना देंगे, बहुत बड़ी सी वॉल बना देंगे जिससे इमिग्रेंट्स उस वॉल को क्रॉस ना कर सकें। तो Mexico पर जो ट्रेड, देखिए China पर जो इंपोज लगाया जा रहा है, जो टैरिफ इंपोज लगाया जा रहा है, उसका सिंपल सा लॉजिक है कि China पर डिपेंडेंसी कम करनी है इंपोर्ट्स की और जो ट्रेड बैलेंस है वो यूएस के फेवर में लाना है। लेकिन Mexico पर जो आपके टैरिफ्स इंपोज किए जा रहे हैं, आपको लग रहा होगा सर Mexico तो इतनी कोई डेवलप कंट्री है नहीं, वो कहाँ बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करता होगा यूएसए को। वहां पर एक्सपोर्ट या इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम नहीं करनी है। यूएसए का सिंपल लॉजिक है या डोनाल्ड ट्रंप का सिंपल लॉजिक है, अभी हम यूएसए कहें या डोनाल्ड ट्रंप कहें सेम ही है, समझ लीजिए, ठीक है। तो अगर हम डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप ये चाह रहे हैं कि जो मैक्सिकन जो Mexico की सरकार है वो स्ट्रिक्ट इमिग्रेशन पॉलिसीज लेकर आए। तो वो स्ट्रिक्ट इमिग्रेशन पॉलिसी कैसे लाएगी? जब मैक्सिकन गवर्नमेंट पर प्रेशर पड़ेगा। वो प्रेशर कैसे पड़ेगा? जब जो Mexico के जो इंपोर्ट्स आ रहे हैं यूएसए पर, जब उन पर टैरिफ्स लग जाएंगे तो ऑब्वियसली बात है उनका नुकसान होगा। तो जब Mexico का नुकसान होगा तो मैक्सिकन जो मैक्सिकन गवर्नमेंट है उस पर प्रेशर आएगा, फिर अल्टीमेटली वो स्ट्रिक्ट इमिग्रेशन पॉलिसीज लेके आएगी। ये कहीं ना कहीं सोच है डोनाल्ड ट्रंप की। फिर Canada की बात करें तो Canada के कुछ इंपॉर्टेंट जो इंपोर्ट्स हैं यूएसए को या जो एक्सपोर्ट्स हैं वो आपका एल्यूमिनियम और स्टील है। अब ये जो है ये बड़े क्रिटिकल होते हैं, ये बड़े क्रिटिकल रिसोर्सेज होते हैं when it comes to countries national security. तो इसी वजह से सिक्योरिटी कंसर्न्स के चलते हुए, प्लस uh, आप सबको पता है कि जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप का ये कंफर्म हुआ कि he will be the next USA president, Elon Musk ने एक बात कही थी और इस वक्त इलॉन मस्क यूएसए में डोनाल्ड ट्रंप के बाद शायद सबसे स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस रखने वाले पर्सनैलिटी हैं। वही बैकडोर पर इंपॉर्टेंट लीडर से बात भी कर रहे हैं। ये भी सुनने में आया कि ईरान के जो यूनाइटेड नेशन के एनवॉय हैं उनसे भी सीक्रेट मीटिंग हुई है इलॉन मस्क की और ये कोशिश करी गई है कि जल्द से जल्द ये दोनों देशों के टेंशन्स को खत्म किया जा सके। तो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की, इस वक्त इलॉन मस्क की पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है। तो जैसे ही आपको पता होगा कि जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप कंफर्म हुए थे तो कंफर्म हुए थे एज यूएस प्रेसिडेंट, तो इलॉन मस्क ने क्या कहा था? इलॉन मस्क ने यह कहा था कि कभी भी किसी भी दिन किसी भी घड़ी जस्टिन ट्रूडो अपनी अपनी ऑफिस को छोड़ सकते हैं। तो ये भी एक एंगल है कि भारत और Canada के रिलेशंस अच्छे नहीं हैं।
बड़े एम्बेरस भी हुआ है Canada की सरकार, जस्टिन ट्रूडो भी बहुत बड़े लेवल पर एम्बेरस हुए हैं। प्लस अब मोदी, जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, उनका फ्रेंड जो है यूएस का प्रेसिडेंट बन गया है, तो ऑब्वियसली बात है Canada पर पे, Canada पर पे तो स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने बनते ही बनते हैं और ये एक्सपेक्टेड भी था। अब देखिए कुछ की पॉलिसीज हैं जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो जियोपॉलिटिक, जो जियोपॉलिटिक्स हैं, जो जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने कुछ एक्सपेक्टेशंस रखी है, कुछ प्रेडिक्शन किया है कि किस तरीके की एक पॉलिसीज ला सकते हैं डोनाल्ड ट्रंप। ठीक है, देखिए प्रेडिक्शन का ही खेल है, बाकी तो जब उनका एडमिनिस्ट्रेशन शुरू होगा तो चीज़ें क्लियर होंगी, लेकिन मोर और लेस ये प्रेडिक्शंस क्योंकि उन्होंने जो बार बार बोला है कैंपेन के उसी आधार पर है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये यूनिवर्सल बेसलाइन tariffs इंपोज करना चाहते हैं कि जो भी इंपोर्ट्स आ रहे हैं, ऐसा नहीं सिर्फ चाइनीज इंपोर्ट्स की बात हो रही है, ओवरऑल जो इंपोर्ट्स यूएस में आ रहे हैं और वो अगर अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, ट्रेडिंग प्रैक्टिसेस इन्वॉल्व हो रहे हैं एंड यूएसए की इकोनॉमी डैमेज हो रही है, यूएसए की डिपेंडेंसी बढ़ रही है, तो उस चीज को काउंटर करना है। Then जो China को most favourite most favoured nation का स्टेटस मिला है, ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के तहत एक एमएफएन स्टेटस होता है, कभी डिटेल में आपको इस पर मैं बताऊंगा, स्टैटिक video है ये, स्टैटिक टॉपिक है, बट अभी सुन लीजिए कि मोस्ट फेवर्ड नेशन जो स्टेटस है, ठीक है, मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस का मतलब ये होता है कि जो जो यूएसए कर रहा है किसी एक देश के साथ, वही सेम पॉलिसी वो आ, और सभी देशों के साथ भी रखेगा, जो जो F M N M F F M F N status जिन जिन को मिला हुआ है। तो ये होता है ओवरऑल। अगर यूएसए जो है वो इंडिया के गुड्स पर इंपोज नहीं लगा रहा तो China के गुड्स पर भी इंपोज नहीं लगाना चाहिए, ये आपका मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस का मतलब होता है। खैर इस चीज को हटाया जा सके इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप का प्लान ये भी है कि जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस मिला है China को, इसे भी रिमूव कर दिया जाए यूएसए के द्वारा। फिर चाइनीज इंपोर्ट्स को तो फेज आउट करना है, पूरी तरीके से फेज आउट करना है, ये तो इनका शुरू से प्लान है। फर्स्ट टर्म में भी हमने देखा था, इसी वजह से जब डोनाल्ड ट्रंप का फर्स्ट टर्म था तो बहुत बड़े लेवल पर ट्रेड वॉर्स हुई थी, ग्लोबल वॉर्स हुई थी, करेंसी वॉर हुई थी, भर भर के दोनों देशों ने एक दूसरे पर सैंक्शंस इंपोज किए थे, इकोनॉमिक सैंक्शंस इंपोज किए थे। फिर आपका रेसिप्रोकल ट्रेड एक्ट, अब इसका सिंपल मतलब यह है कि जो भी इंपोज्ड मैचिंग टैरिफ कंट्रीज हैं तो उन पर हायर ड्यूटीज इंपोज किया जाए, ठीक है, उन पर हायर ड्यूटीज इंपोज किया जा सके सो that USA में मैन्युफैक्चरिंग हो सके। अगर इंपोर्ट आने लग जाएंगे तो फिर उस देश में मैन्युफैक्चरिंग डेवलप नहीं हो सकेगी। अगर सपोज करिए भारत में आ, मोबाइल फोन्स की ज़रूरत है, मोबाइल फोन्स की ज़रूरत है, मोबाइल फोन्स की डिमांड बहुत बड़े लेवल पर है, अगर मोबाइल फोन्स की डिमांड जो है वो बनने, अगर वो इंपोर्ट होने लग जाएगी और वो डिमांड इंपोर्ट के द्वारा जो सप्लाई आ रही है उससे मीट होने लगेगी, तो ऑब्वियसली बात है मैन्युफैक्चरिंग पे उतना फोकस नहीं जाएगा, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग को सेटअप करने के लिए you need funds, you need resources and you need man power, वो चीज़ नहीं हो सकेगी। सो अल्टीमेटली मेन गोल है डोनाल्ड ट्रंप का ये कि जितने भी ये tariffs आ रहे हैं, जो गुड्स आ रहे हैं, इन पर इन पर इंपोज किया जा सके, हाई ड्यूटी इंपोज किया जा सके। इसमें इंडिया का नाम भी है ओवरऑल, अभी इंक्लूड किया भारत को, लेकिन ओवरऑल पिक्चर में ये सभी देशों को रखे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की सोच ये है, लेकिन भारत को इंक्लूड एक्सक्लूड करते रहेंगे वो, जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि भारत और यूएस के रिलेशंस बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने वाले ओवर the time. अब रादर कुछ ऐसा बहुत बड़ा इवेंट हो गया तो that is a different thing, but यही एक्सपेक्टेड है कि बहुत अच्छे, बहुत स्मूथ रिलेशंस चलेंगे। सो यूएस की मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रांग हो सके, that's why जो रेसिप्रोकल ट्रेड एक्ट है ये इंपोज करना चाहते हैं Donald Trump, so that manufacturing हो सके, ठीक है, यूएस मैन्युफैक्चरिंग हो सके एंड यूएस में ही जॉब, अमेरिकन जॉब जो है वो क्रिएट होती चले। तो ये ओवरऑल आपका ट्रंप की कुछ पॉलिसीज है। अब देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा कि किस तरीके से यूएसए और यूएस और China की अगर हम इंपोर्ट, आप सोच रहे होंगे सर कितना ही इंपोर्ट करता होगा यूएसए, थोड़ा बहुत करता होगा। तो अगर मैं आपसे बात करूं, ये आपको जो लाइन दिख रही है डार्क वाली, this is imports, this is this is the line depicting US imports from China and this is the line depicting USA exports to China. तो दोनों के बीच में आप डिफरेंस देख सकते हैं। एक चीज और गौर करिए कि 1985 और 1990 के डेकेड में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बीच में ना मात्र का डिफरेंस है। जैसे जैसे समय आगे बढ़ा है, जैसे जैसे डेकेड्स आगे बढ़े हैं, बी देखिए 1990 में दोनों के बीच में डिफरेंस कितना कम है, 2000 में आया देखिए वाइड हो गया, 2010 में आया और वाइड हो गया, 2020 2023 आते आते अब मेरे एक फिंगर से भी ऊपर निकल गया। तो ये डिफरेंस है, ठीक है, ये डिफरेंस है। ये दिखाता है कि China जो है किस तरीके से डेवलप किया है, ठीक है। और इस वक्त भारत में 1991 के एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे और भारत की जो ग्रोथ साइकिल शुरू हुई है वो बैक इन 2000 और अर्ली 2000 में शुरू हुई है और with the start of twenty first century हुई है। तब तक China जो है भारत से नहीं तो इतना आगे निकल चुका था, ठीक है। इसी वजह से जो China है वो बहुत ज़्यादा, चाहे हम एक्सपोर्ट्स की बात कर लें, चाहे हम इकोनॉमी की बात कर लें, चाहे हम मैन्युफैक्चरिंग की बात कर लें, हम टेक्नोलॉजी की बात कर लें, भारत से काफ़ी आगे है China. क्यों? क्योंकि इन्होंने जो रिफॉर्म्स हैं और जो अग्रेसिव स्टेप्स हैं वो उन्होंने बहुत जल्दी ही लेने शुरू कर दिए थे। जब भारत की ग्रोथ साइकिल शुरू हुई, यहां पर ग्रोथ जो है एक्सपैंड स्काई रॉकेटेड हो चुकी थी। तो ये वाइडनिंग गैप बढ़ता गया है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में, और इसी वाइडनिंग गैप को कम करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप की सोच है कि वापस से इसी तरीके के गैप पर आ जाएं, ये सारी पॉलिसीज जो है वो कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप। अब देखिए, अगर यू अगर यूएसए जो है, China जो है, China का इंपोर्ट इतना ज़्यादा इंपोर्ट अगर यूएसए को हो रहा है और अगर यूएसए ने इस तरीके के tariffs इंपोज कर दिए तो सोच सकते हैं कि China की इकोनॉमी कितनी ज़्यादा डैमेज हो सकती है।
ऑलरेडी जो China की इकॉनमी है वो डिक्लाइनिंग फेज पर है, चार से पांच परसेंट का जो ग्रोथ है वो नेगेटिव देखा गया है। तो ऐसे में अगर यूएस जैसा पार्टनर, यूएस जैसी कंट्री जहां पर इतने ज्यादा चाइनीज एक्सपोर्ट्स जा रहे हैं, अगर यहां पर टैरिफ्स लगेंगे तो China का नुकसान तो बहुत भर के होगा। तो ऐसे में China को याद किसकी आ रही है? ऐसे में China को अपने दूसरे सबसे बड़े ट्रेड पार्टनर की याद आ रही है, that is India. अब जब China को इंडिया की याद आई तो उनको रियलाइजेशन हुआ, यार हमने तो एलएसी पर अग्रेशन किया हुआ है, हमने तो गलवान क्लैशेस किए हुए हैं, हम तो भारत को कॉम्पिटिटर समझ रहे हैं। तो ऐसे में भारत ने तो मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर, मैन्युफैक्चरिंग को स्ट्रॉन्ग करने पर फोकस कर दिया। देखिए बहुत से एक्सपर्ट्स का मानना है कि इंडिया अग्रेसिवली इतनी अपनी मैन्युफैक्चरिंग पर काम नहीं करता अगर शी जिनपिंग या China इतना ज्यादा अग्रेशन नहीं दिखाता। तो क्योंकि China ने इतना ज्यादा अग्रेशन दिखा दिया, चाहे हम साउथ चाइना सी की बात कर लें, चाहे हम इंडो पैसिफिक की बात कर लें, चाहे हम एलएसी पर बात कर लें, इतने ज्यादा अग्रेशन दिखा दिया कि हर कंट्री की सोच ये हो गई कि भाई हमें तो China की डिपेंडेंसी को काटना होगा। इसी वजह से आप देख रहे हैं कि हम यूरोपियन कंट्रीज की बात कर लें, हम यूएसए की बात कर लें, हम आसियान नेशंस की बात कर लें, हर एक ब्लॉक, हर एक कंट्री, हर एक रीजन, इंपॉर्टेंट रीजन दुनिया का वो ये कोशिश में लगा हुआ है कि हमें China की डिपेंडेंसी को काउंटर करना है, China की डिपेंडेंसी को खत्म करना है। इसी वजह से जब सभी देश डिपेंडेंट हो जाएंगे तो China जो अभी सेकंड लार्जेस्ट या सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी बन के बैठा हुआ है, वो कैसे बैठा है? वो तो एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट्स के भरोसे ही तो बैठा है ना। कोई भी इकॉनमी सुपर पावर कैसे बनती है? जब तक उसके एक्सपोर्ट्स स्ट्रांग नहीं रहे, जब तक उसके एक्सपोर्ट स्ट्रांग होंगे। तो अगर ये सारी चीजें होने लग जाएंगी तब तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा क्राइसिस आ जाएगा। ऑलरेडी ये बताया जा रहा है कि इंटरनली क्राइसिस चल रहे हैं China में, जो कि अब हमें आइडिया तो नहीं है, लेकिन जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो यही बता रही हैं कि बड़े लेवल पर जो कम्युनिस्ट पार्टी है उससे बहुत ज्यादा लोग खुश हैं नहीं, जो China की आम पब्लिक है। तो ऐसे में अगर इकॉनमी और ज़्यादा डिक्लाइन होने लगेगी तो फिर तो जो शी जिनपिंग है, जो अपने आप को लाइफ टाइम प्रेसिडेंट घोषित कर सके कर चुके हैं, उनके लिए तो दिक्कतें आ जाएंगी। तो इसी वजह से China का जो फोकस है वो ये है कि let's restart the relations with India, let's let's de disengage LAC पर जो भी टेंशन है उसे हम रिजॉल्व करते हैं एंड वापस से ट्रेड रिलेशंस पर आते हैं, क्योंकि आप सबको पता है कि भारत के साथ भी बहुत बड़े लेवल पर ट्रेड होता है एंड वो जो ट्रेड है वो किसको फेवर है, this that trade is favouring और टिल्टिंग टुवर्ड्स China. तो बिल्कुल सही बात है, देखिए अग्रेशन हमें भी नहीं चाहिए, शांति बॉर्डर पर हमें भी चाहिए, लेकिन वापस से ट्रेड रिलेशन रीसेट हो, नो इश्यूज। लेकिन भारत को कुछ चीजों का ध्यान रखना है कि हमें अपने सेल्फ रिलायंस प्रोग्राम को बिल्कुल भी काउंटर नहीं करना है, बिल्कुल भी खत्म नहीं करना है।
चाहे हम आत्मनिर्भर भारत की बात कर लें, चाहे हम मेक इन इंडिया की बात कर लें, ये सारे प्रोग्राम्स को उसी तरीके से रन करना है जैसे पहले हो रहे थे। हाँ, जो ट्रेड रिलेशंस हम जितना कर सकते हैं, भारत की सिक्योरिटी, भारत की नेशनल सिक्योरिटी पर कुछ भी बिना कॉम्प्रोमाइज किए जो भी ट्रेड हो सकते हैं वो ट्रेड करने चाहिए China के साथ, सो that relations better रहें, स्मूथ रहें। क्योंकि भारत और China एक साथ अगर कोऑपरेट करके चलेंगे तो एशिया की सेंचुरी है ये। इन दोनों बड़े पावर इन दोनों इन दोनों बड़ी कंट्रीज को कोई भी मात नहीं दे सकता है अगर China भारत के साथ कोऑपरेट करे, कंपीट नहीं, cooperate, mark my word, cooperation not competition, ठीक है। तो सेल्फ रिलायंस जैसे programmes, be it Atmanirbhar Bharat, be it make in India, इन सब प्रोग्राम्स पर फोकस करने हैं। आ, ये स्ट्रेंथनिंग करनी है कि यूएस के साथ जो हमारे एक्सपोर्ट्स जा रहे हैं, स्पेशली IT, जो IT hardwares हैं, फार्मास्यूटिकल्स हैं, टेक्सटाइल्स हैं, इंजीनियरिंग गुड्स हैं, ठीक है, इन सब पर जो एक्सपोर्ट्स हमारे जा रहे हैं, जो एक्सपोर्ट्स हो रहे हैं, क्योंकि अगर मैं बात करूं यूएस और इंडिया के ट्रेड में, तो जो ट्रेड सरप्लस है वो भारत के फेवर में है। तो इस ट्रेड सरप्लस को बनाए रखना है, China के साथ ट्रेड भी करने हैं, अपनी मैन्युफैक्चरिंग को लेकिन मजबूत करना है, जो प्रोग्राम चल रहे हैं उस पर एग्रेसिवली काम करना है, जो एक्सपोर्ट्स यूएस पे जा रहे हैं उसको भी स्ट्रेंथन करना है। डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस की बात कर लें, IT, pharmaceuticals, textiles, engineering goods and so on and so on. And हमें यूएसए के साथ ऐसे रिलेशंस रखने हैं, इस तरीके से ट्रेड रिलेशंस रखने हैं कि जो इंक्लूजन किया है डोनाल्ड ट्रंप ने, ये इंक्लूजन चलता रहे, तभी जो है जो China का ये जो अग्रेशन हो रहा है, ये जो China बहुत ज़्यादा हर प्रेजेंस, हर रीजन के प्रेजेंस में पहुंच रहा है, हर रीजन में अपना प्रेजेंस बनाना चाह रहा है, इन सारी चीज़ों को काउंटर किया जा सकेगा। तो बिल्कुल रिलेशंस रीसेट होने चाहिए, बट फोकस आत्मनिर्भर भारत पर होना चाहिए, स्ट्रेंथनिंग जो एक्सपोर्ट है यूएस को उसे स्ट्रेंथन करता रहना करते रहना चाहिए, एंड ट्रेड एक्सक्लूजन जो है उस पर फोकस करते रहना चाहिए। वो कैसे होगा? जब यूएस इंडिया के ट्रेड रिलेशंस एनहांस होते चले जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस में, चाहे वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो, चाहे वो डिफेंस रिलेशंस हो, चाहे वो फार्मास्यूटिकल्स हो, चाहे वो मेडिकल हो, कुछ भी हो, ट्रेड रिलेशंस को एनहांस करना है। तो ये पूरा ट्रेड गेम जो है वो बड़े लेवल पर चलाया जा रहा है। इस वजह से जो China है वो काफ़ी ज़्यादा नर्वस है जब से पता चला है कि Donald Trump will be the president of the United States of America. तो I hope आपको ये पूरा जो गेम चल रहा है जियोपॉलिटिक्स पे वो क्लियर हो गया होगा। देखिए जो China और अमेरिका है, अब तो मैंने आपको पूरा ट्रेड गेम बता दिया, इसके रिपरकशंस क्या होंगे? यूएसए दुनिया की सबसे बड़ी economy, China दूसरी सबसे बड़ी economy, जब इन दोनों के बीच में कोलैबोरेशन नहीं होगा तो दिक्कतें कहाँ आएंगी? सप्लाई चेन डिसरप्ट होगा, ठीक है, सप्लाई चेन डिसरप्ट होगा किसमें? स्पेशली जो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम्स हैं, ठीक है, स्पेशली आपके जो इलेक्ट्रॉनिक्स और फार्मास्यूटिकल्स आइटम है, क्योंकि ये जान लीजिए कि भले ही भारत को दुनिया की फार्मेसी बोला जाता है, लेकिन फार्म लेकिन दवाइयों बनाने बनाने में जो एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट लगता है वो डिपेंडेंसी भारत की अभी भी China पर है, और वो कितनी है? That is seventy percent.
तो इसी वजह से इतना आसान नहीं है China पर डिपेंडेंसी को कम करना, अग्रेसिव रिफॉर्म्स करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर हम जियोपॉलिटिकली बात करें तो जब दो बड़ी देश, दुनिया की दो सबसे बड़ी इकॉनमी आपस में कोलैबोरेट नहीं करेंगी तो क्या होगा? सपोज करिए बॉलीवुड है, बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार्स अभी कौन है? शाहरुख खान, सलमान खान। शाहरुख खान और सलमान खान के बीच में कोलैबोरेशन नहीं होगा, दोनों अपनी अपनी पिक्चर्स जो हैं एक ही दिन रिलीज करते रहेंगे, एक ही मंथ पर रिलीज करते रहेंगे, तो क्या बॉलीवुड को फायदा होगा? ओवरऑल बॉलीवुड की इंडस्ट्री तो लॉस करेगी ना, भले ही दोनों के बीच में कॉम्पिटिशन चल रहा हो। उसी तरीके से यूएस और China के जो भी अपने इश्यूज हैं, जियोपॉलिटिकली नुकसान होगा, सप्लाई चेन डिसरप्शन होगा, इन्वेस्टमेंट अनसर्टेनिटी रहेगी। ऑब्वियसली बात है, जब देखेंगे जो इन्वेस्टर्स हैं वो देखेंगे कि आपस की जो दो इकॉनमीज है वही जब उनके बीच में कोलैबोरेशन ही नहीं हो रहा है तो हम इन्वेस्टमेंट कहाँ करें। तो ओवरऑल इन्वेस्टमेंट अनसर्टेनिटी आ सकती है एंड मार्केट वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी भी आ सकती है, क्योंकि trade tensions जब ट्रेड वॉर होती है जो कि हमने पहले देखा है, उससे मार्केट जो है काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल हो जाता है। तो इसके रिपरकशंस भी हैं जो मैं आपको बता दिया। तो I hope आपको ये पूरा ट्रेड गेम जो चल रहा है China, Bharat, USA, Mexico, Canada and जो भी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज हैं, वो I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा। और जो रिपरकशंस हैं वो भी मैंने आपको समझाने की कोशिश करी। तो वीडियोस अगर अच्छी लगी हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, शेयर भी ज़रूर से करिएगा डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में, चाहे वो व्हाट्सएप हो चाहे वो टेलीग्राम हो। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।